और एया की महिला भू माफिया का कहर जारी पीड़ित परिवार बैठा हुआ है धरने पे लगातार कोई नहीं आ रहा है सुनवाई करने आईए एक पेश है आपके सामने के स्पेशल रिपोर्ट क्रिमनल हिस्ट्री सीटर एवं वकील वसिख्षा माफिया वा भू माफिया द्वारा जमीन हडब जाने पर सदमे में जीता परिवार द्वारा आज यहां धरना इस थल पे आउतरा है यहां पे धरना इनका लगातार जारी है जैसे आपने हमारी अन्ने खबरों में देखा कि पीडित परिवार किस तरीके से बया कर रहा है अपनी जो उसकी भूमी कबजा हुई है उसको ले करके काफी परेशान है काफी डरा हुआ सहमा सा है यहां पे आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे इस समय धरना इस्थल पे राजधानी के आपके इको गाल्डन में यहां हमारे साथ काफी दिनों से बहुत बड़ा सड़ेंदर चल रहा है जिस सड़ेंदर के तहत सेंट फ्रांसेस एकेडमी की जगह है मुझ इस्तित मौजा आनवपूर पर अतकरमण किया गया और हमारे छोटे भाई श्योकुमार की पतनी कल्पना दे भी उनकी बड़ी बहन प्रिती देवी इन तमाम लोगों के द्वारा ऐसा कूट रचित सड़ेंदर रचा गया जिसके तहत सारे हक अदकारों से बंचित किया गया और मुझे 302 में फसा करके आज 8-10 साल से दरदर की ठोकरे खानी पड़ रही हैं और बारे तारी को तो यहां तक फोन आया था कि आ आपके घार पर फोन किया यह बदन सिंग एड़ोकेट की पतनी घीता घीता से ने यह फोन किया था कि पपो मैं तो तुमको बहुत सीधा समझते थे तुम बहुत बहुत बड़े बदमास निकले आप वहां धन्ना इस तर छोड़ दो वरना पपो तुमारे और तुमारे पर प्रसाशन द्वारा क्या भी हाल ही में कोई फोन या ऐसा कुछ आया आज और यह कोटवाली के सियो का फोन हो अथ्वा एसो साब का फोन हो फोन आया उन्होंने यह दिलासा बनवाई कि आप यहां आजाओ हम आपका सब निक्टवा देंगी उन्हें 302 का मुकदमा खतम करा देंगे तो मैंने का 302 के मुकदमा खतम करने से क्या होगा इन सडेंत्रकारियों ने हमारे उपर हमारे भूमी के उपर अभी कोई अस्वासन नहीं एक लेखपाल महला जो अंतौल मौजा की है उसका फोन आया था वो कह रही थी कि हमको यह वसीयत की कोपी मौया कराई जाए फर मैं इसमें विचना करूगी और आने पूर मौजा के समंद में तो अभी तक किसी अधिकारी ने मौही नहीं खोला चुक्छ आने पूर मौजा सहर के बीचों बीच का मौजा है सेंट फ्रांसिस एकेडमी चौरा है वहां बेस कीमती जमीन है जिसमें एक एक प्लाट की सर जब लग गई तो उन्हीं लोगों के सह पर मुझे 302 में फसाया गया और 302 में फसा करके फर कूट रचे ढंग से हमारे भाई से सड़ेंतर के माद्र कहीं सात लाख रोपए लिए कई दो लाख रोपए लिए गए कई धंकियां दी गए रेक आची एक भी अच्छ की कहीं को तो तुमको दो एलजी के निकार दूँगा तुमको इस धर्ती पर नहीं चलने दूँगा यह तेरा मकान भासकवा दूँगा तो यह सरफ बदन सिंग एडवोकेट की सह पर हमारे पीछे यह बहुत बड़े हिस्टी सीटर लगा दिये गए नहीं यह हिस्टी सीटर मुझे क अगर कहीं जैसे और हमारी पैत्रिक गूजरी में लड़ाई हुई हमाथ जोड के अपनी घर मकान जमीन बेच के चलिया गुपालपुर्ण असया ना बसाया वहां भी लोग मुझे लड़ गए मैंने वहां भी बेच दी घर मकान जमीन वहां से भी पलायन करिया तो आपको क लगता यह दृष्टी जो है आपके ऊपर शनी और बाहरी है बहुत सनीसे भारी नहीं होती तो मैं सकहीं मोधी दरवार में नहीं आता है हांра outward यहλάं को हुँ और एक मुझे जिल्य कड़ेक्ट के यहां यह बैठ लेने देते तो यहां कंव सो आते उहां बैठने ही नहीं दिया गया कि एहां बैठे की हां तुमको मार ماर हवि को रहा गोलियों से चलनी कर दोगा जो बाण दिंदाले हत्त्त तो वहां तो अस्रुच्छा का भाव समझ करके मैं तो सर छुपा करके यहां मोधी दरवार में आगया मोधी दरवार में नियाई की गौहर लगाने आया हूं तो जैसे ही आपने पीडित परिवार की देखा कितना डरा सहमा सा है आपको बता दें कि जो योगी सरकार है एक भू माफिया इंटी स्कॉर्ट भी चला रही है पोर्टल चला रही है जिसके अंतर गज भू माफियाओं के उपर रोक थाम लगाने के लिए तो आप मैं अपने क अपने परिवार दोरा तो जैसे की एक सनी की द्रिष्टी आज शायद भू माफियाओं को साथ में ले करके चल लई है कि शनी की एक बार द्रिष्टी जो है वो चली भी जाएगी लेकिन शायद भू माफिया के द्रिष्टी अगर किसी के उपर पड़ गई तो इसी लाचारी को ले करके यहां पर जैसे परिवार आपको दिख रहा है ऐसा ही कहीं आप भी ना हो तो आप इस खबर को श और इसको कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा क्योंकि ऐसी घटनाएं आपके भी आसपास हो रही होगे तो कहीं ना कहीं आपको भी जागने की जरूरत है इसी के साथ मेहमित आपसे इजाज़त चाहता हूं धन्यवार आपने सुना पीड़ित परिवार की आप बीती कितने दिनों से लगातार धरना इस थल पे बैट के धरना दे रहे हैं सनी की जो साड़े साती होती है वो तो फिर भी लोगों को बक्ष देती है लेकिन भू माफिया का कहर उत्तर प्रदेश में लगातार जारी है क्या उत्तर प्रदेश सरकार के उपर भू माफिया उठा र हो जैसे कि हम आपको हमेशा बताते हैं कि आपके कमेंड हमें बहुत भाते हैं तो आप कमेंड करके हमें जरूर बताएं अपने आस-पास की कोई भी घटना हो रही हो तो हमारे दिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक नंबर मिल जाएगा हमारी साइड भी मिल जाएगी तो उसके उपर जा करके आप अपना रख सकते हैं विचार और अगर आप इस वीडियो को फेस्बुक पे देख रहे हैं तो उसके उपर आप जानते हैं कि पेज को लाइक करेंगे तो सारी खबरे आपको मिलती रहेगी तो इस पुनीत कार में देरी ना करिए तुरंद हमारे चैनल को यूट्यूब पे और फेस्बुक पे लाइक कर लिजे सब्सक्राइब कर लिजे जिससे आपको हर कबर सही समय से हमारी मिलती रहे है